बेटा जैसे कि आप सबको पता है JEE Mains के सेशन वन का एग्जाम होगा Jan के एंड में, तो सभी बच्चों को बहुत ज्यादा डर लग रहा होगा, आपकी हालत ऐसी होगी कि मैम फटाफट से हमें बता दो कि हमें क्या करना है और क्या नहीं करना है, किस तरीके से हम पैटर्न स्टडी करें, किस तरीके से हम सब्जेक्ट को स्टडी करें। और ट्रस्ट मी बेटा, केमिस्ट्री बहुत ईजी सब्जेक्ट है, बहुत ईजी पूछी जाती है JEE Mains में। ये आपके मार्क्स को बहुत बढ़ा सकती है। अगर आपको केमिस्ट्री अच्छी लगती है और आप इसमें अच्छा स्कोर कर लेते हो तो आप JEE Mains का पेपर क्लियर कर सकते हो। आपको भी पता है सिर्फ आपके अगर तीनों सब्जेक्ट में से पीसीएम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इनमें से दो सब्जेक्ट कोई भी चूज कर लो एंड I am sure उन दोनों में से एक सब्जेक्ट आपका केमिस्ट्री डेफिनेटली होगा। केमिस्ट्री इजी है, स्कोरिंग है, आप इजीली इसमें अगर अच्छे तरीके से स्कोर कर लेते हो आपका पेपर भी बेटा क्लियर हो जाता है। तो मैम इसके तीन मंथ की स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, हम ऐसा क्या कुछ अप्लाई कर दे कि हमारे पास अच्छे नंबर आ जाए सेशन वन में ही, Jan के एग्जाम में, राइट। आपको आगे नहीं सोचना कि मैम बाद में अप्रैल में देख लेंगे, Jan का ही सोच के चलो। तो कैसे सोचना है, क्या क्या चीजें फॉलो करनी है वो देखो दिमाग में। सबसे पहले बेटा आता है ऑर्गेनिक। देखो तीनों चीजें हैं, तीनों की स्ट्रैटेजी बेटा अलग अलग होती है। ऑर्गेनिक को अलग सोच से पढ़ा जाता है, इनऑर्गेनिक को अलग सोच से, फिजिकल अलग पर्सपेक्टिव से सोची जाती है। आप एक ही पैटर्न से तीनों सब्जेक्ट स्टडी नहीं कर सकते, राइट। तो सबसे पहले बेटा आता है ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक में बेटा आपको भी पता है बॉन्ड को तोड़ना है, बॉन्ड को जोड़ना है। ऑर्गेनिक में याद रख लेना सारा कुछ इंटर रिलेटेड है, एक भी चीज छोड़ के नहीं जा सकते, सारा कुछ इंटर रिलेटेड होके कन्वर्जन होके आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो आप कोई भी चीज छोड़ के नहीं जाओगे बेटा। जीओसी आपकी बहुत ज्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए और चारों के चारों चैप्टर्स को, halo alkanes, halo alcohol, phenol, सभी चैप्टर्स को बेटा ट्वेल्थ की को अच्छे से पढ़ना है। देखोगे जीओसी से उसका डायरेक्ट लिंक है, राइट। जब ये चीजें आप इजीली पढ़ लेते हो उसके बाद बेटा आपके पास आते हैं बहुत सारे ढेर सारे रिएक्शंस इकट्ठे हो जाते हैं। उन सभी रिएक्शंस को एक छोटी सी नोटबुक पे आपको लिख लेना है। जो जो मैकेनिज्म्स आपको टीचर्स बोलते हैं कि ये इंपॉर्टेंट है, जो जो प्रीवियस ईयर में दोबारा दोबारा पूछे गए हैं, उन सभी क्वेश्चंस को ध्यान से देखना। रिपीटेडली सेम कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन पूछा जाता है, रिपीटेडली सेम कॉन्सेप्ट पे, तो आपको उन रिएक्शंस पे, उन कॉन्सेप्ट्स को ध्यान में रखना है। एंड बेटा प्रैक्टिस, देखो आपकी एनसीईआरटी हो गई, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए, फिर आप अगर चाहते हो ना कि मैम हमें इसकी प्रैक्टिस करनी है कोई रेफरेंस बुक, बेटा एम एस चौहान एक अच्छी रेफरेंस बुक है, इससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो, फिर तो आपको कोई रोक ही नहीं सकता, आपका एक लेवल बन जाएगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में। सेकेंड बेटा सब्जेक्ट आता है आपके पास इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कुछ नहीं है, बस थ्योरी है।
थ्योरी करते जाओ, थ्योरी करते जाओ, थ्योरी करते जाओ। इसमें भूल के भी कोई और रेफरेंस बुक मत उठा लेना, सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी पे स्टिक रहोगे, सिर्फ एनसीईआरटी करोगे और कुछ भी तुम इनऑर्गेनिक में नहीं करने वाले हो। तुम एनसीईआरटी करोगे, एनसीईआरटी रिलीजियसली फॉलो करोगे, उसके हर एक क्वेश्चन को देखोगे, हर एक लाइन को दो से तीन बार एनसीईआरटी को ढंग से पढ़ जाओ। दो से दो से तीन ज्यादा लग रहा है, एक से दो बार पढ़ जाओ, ठीक है। एक बार मेरी एनसीईआरटी की सीरीज है उसको देख लो, लाइव में जाके पढ़ी है उसको टू एक्स की स्पीड पे जाके देख लो, फिर एक बार खुद से जल्दी जल्दी में उसको रिवाइज कर लो, अंडरलाइन कर लो, बस बहुत है उतना। उसको रिवाइज करते रहो, करते रहो, करते रहो। बेटा आपके पास इनऑर्गेनिक और कहीं से भी पूछी नहीं जाती है और कहीं भी कोई बुक खरीदने की जरूरत नहीं है तुम्हें इनऑर्गेनिक के लिए। नेक्स्ट उसके बाद बेटा आता है फिजिकल। अब देखना है फिजिकल में ना तुम्हारे कैलकुलेशंस पे फोकस किया जाता है। फिजिकल में न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चंस बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, कॉन्सेप्चुअल भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, पर बेटा अगर कॉन्सेप्ट थोड़े बहुत तुम्हारे क्लियर होते हैं तभी तुम न्यूमेरिकल कर पाते हो ना। तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए चाहे आप एनसीईआरटी को यहाँ पे स्किप कर सकते हो या कर भी सकते हो, ज्यादा इसमें लाइन बाय लाइन आपको एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस आप कॉन्सेप्ट देख लेना, कॉन्सेप्ट वो आपके एनसीईआरटी से ही पूछे जाएंगे, है ना। कॉन्सेप्ट वो वाले सारे एनसीईआरटी से ही पूछे जाएंगे। अगर आपको कोई टीचर एनसीईआरटी बेस्ड स्टडी करवा रहा है फिजिकल केमिस्ट्री की, तो आपको किताब उठा के फिजिकल केमिस्ट्री पढ़ने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ एक बार ही उनके लेक्चर को देख लो, वो जो पढ़ा रहे हैं उनको नोट कर लो, that is enough for you. अगर आपको सारे के सारे कॉन्सेप्ट उसके समझ में आ जाते हैं, आपको एक बार सारे कॉन्सेप्ट समझ में आ गए, फॉर्मूला समझ में आ गए, फिर बेटा उसके न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस। यहाँ पे तो मैं आपको चॉइस दे रही थी कि आपकी मर्जी है, एम एस चौहान से करना है कर लो, अदरवाइज एनसीईआरटी की प्रैक्टिस कर लो, प्रीवियस ईयर की कर लो, बहुत है। यहाँ पे मैं आपको ये बोलूंगी कि कोशिश करना कि तुम यहाँ पे सबसे पहले तो न्यूमेरिकल करो एनसीईआरटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के, उसके बाद बेटा कुछ प्रैक्टिस अगर आपके पास टाइम बचता है, अगर आपके पास ओनली ओनली बेटा आपके पास टाइम कम है इसीलिए बोल रही हूँ, अगर आपके पास टाइम बचता है तभी आपको एन अवस्थी के क्वेश्चंस को लगाना है। अगर टाइम नहीं बचता है तो ये दो चीजों को आपको न्यूमेरिकल से डर लगता है मैम न्यूमेरिकल थोड़े से वीक है, बेटा इन तीनों की एनसीईआरटी कर जाओ, एनसीईआरटी के exemplar problems previous year question कर जाओ। आपके पास टाइम कम है, ये सारी चीजों को कर जाते हो तो आप एक अच्छा स्कोर कर लोगे, आप JEE Mains को क्लियर कर लोगे। तीन साढ़े तीन महीने रह गए हैं, उतने महीनों में आप इजीली क्लियर कर सकते हो, इजीली क्लियर कर सकते हो अगर आप ये छोटी छोटी चीजों को ध्यान में रखोगे। अगर ज्यादा बुक्स में पढ़ने लग जाओगे, ऑर्गेनिक उठाई बस एम एस चौहान से क्वेश्चन ही करते जा रहे हैं, इनऑर्गेनिक और फिजिकल का आता पता भी नहीं है दो महीने तक, फिर लास्ट के दस दिन में बेटा ये कर रहे हो और फिर सोच रहे हो ये तो अप्रैल के सेशन में ना हम क्लियर कर देंगे, जैन में तो हमसे होगा नहीं। ये सोच लेके ही नहीं आनी है आपको, ठीक है, ये सोच लेके ही नहीं आनी है। जो भी चैप्टर्स तुम उठाने वाले हो आपको प्रायोरिटी बेस्ड चैप्टर्स ही उठाने हैं, ठीक है। प्रायोरिटाइज करो अपने चैप्टर्स को। आपको टीचर्स, मैं भी आपको बताऊंगी कि कौन कौन से चैप्टर्स आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पहले उन चैप्टर्स को बेटा आप करोगे, उसके बाद डी प्रायोरिटी वाले चैप्टर्स को आप करोगे, ठीक है। डी प्रायोरिटी वाले चैप्टर्स को चाहे जैन के सेशन के लिए छोड़ भी देना, बट जो चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है पहले आप उनको करोगे, उनको रिलीजियसली अच्छे तरीके से करोगे, फिर आप जैन का पेपर देख के आओगे और देखना आपका पेपर क्लियर भी हो जाएगा। आपको अप्रैल तक, आप अगर अप्रैल में चाहोगे मैम हमने अपना स्कोर इंप्रूव करना है, फिर डी प्रायोरिटी वाले चैप्टर्स भी करो, ठीक है, बट टाइम के अकॉर्डिंग करना है, स्मार्ट वर्क करके चलना है, ठीक है। हार्ड वर्क तो करना ही है बट स्मार्ट वर्क भी। अच्छा तो बेटा कुछ टिप्स देखो यहाँ पे। सबसे पहले तो टारगेट बेस्ड स्टडी करनी है। अभी मोटिवेशन की तो यार तुम्हें क्या जरूरत है, पेपर की डेट आ गई है और क्या मोटिवेशन चाहिए, है ना। अब तो अंदर से मोटिवेशन आनी चाहिए। अभी भी अगर मोटिवेशन नहीं आ रही ना तो मेरे ख्याल से आपका फिर सपना नहीं है, फिर आपका सपना नहीं है। अगर अभी भी किसी और को तुम्हें जगाने की कोशिश कर रहा है, कोई और तुम्हें जगाने की कोशिश कर रहा है भैया कि उठ जाओ पढ़ लो, उठ जाओ पढ़ लो, तो आप में कुछ ना कुछ कमी है। फिर बहुत, ये बहुत गलत चीज है कि अभी भी जरूरत है किसी को आपको मोटिवेट करने की। अभी तो डेफिनेटली आपको खुद को उठना चाहिए कि भैया हमें बता दो क्या पढ़े क्या नहीं पढ़े, अंदर से मोटिवेशन आनी चाहिए इस टाइम पे। ओके, तो आपको टारगेट बेस्ड स्टडी करनी है, टारगेट अपना बनाना है। आज मैं फिजिक्स का ये ये टॉपिक खत्म कर लूं, आज मैं केमिस्ट्री का ये टॉपिक खत्म कर लूं with previous year question with this and that, आज मैं मैथ्स के ये ये क्वेश्चंस लगा लूंगा। और अपने बेटा दो सब्जेक्ट्स को चूज कर लो, जो सब्जेक्ट्स आपको पता है कि ये आपको स्कोर करवाने वाले हैं, उन पे ज्यादा फोकस करो, उन पे आप टारगेट लेके चलो कि इनमें मैं मैक्सिमम मार्क्स लेने वाला हूं। नेक्स्ट बेटा आता है आपके पास थ्योरी एंड प्रैक्टिस। थ्योरी बेटा आपको करनी है, उसके बाद बेटा प्रैक्टिस भी करनी है। बच्चे क्या करते हैं, थ्योरी करते रह जाते हैं, मैम हमने तो थ्योरी कर ली, थ्योरी कर ली, प्रैक्टिस बेटा रह जाती है। मैं इनऑर्गेनिक की भी बात कर रही हूँ, इनऑर्गेनिक में भी आपने एनसीईआरटी पढ़ी दो तीन बारी, लेकिन बच्चा आपको एनसीईआरटी से क्वेश्चंस पूछे कैसे जाते हैं वो भी तो आपके दिमाग में क्लिक होना चाहिए ना। अगर आपने प्रैक्टिस ही नहीं करा फिर तो मुश्किल हो जाएगी। प्रैक्टिस सिर्फ न्यूमेरिकल की नहीं होती, प्रैक्टिस आपकी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस की भी होती है कि आपके दिमाग में क्लिक करता है या नहीं करता। उसके लिए बेटा आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने हैं, मॉड्यूल्स करने हैं। किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के, Unacademy के, कहीं पे भी बेटा आपको डीपीपीज मिल रहे हैं, आपको वो करने हैं, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट ही होते हैं। हर टीचर ने बड़ी मेहनत से वो डीपीपीज बनाए होते हैं, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको ध्यान में रखना। और बेटा आपके पास तीन आर का टेस्ट, इसको कभी भी हल्के में नहीं लेना, बिल्कुल भी नहीं। तीन घंटे का टेस्ट हर पंद्रह दिन के बाद करना ही करना है। ये डेफिनेटली आपको मॉक टेस्ट देने ही देने हैं, ताकि बेटा आप खुद को एनालाइज भी तो कर सको। उसके बाद खुद को एनालाइज करोगे कहाँ कहाँ पे गड़बड़ होती है, स्पीड कम है, एक्यूरेसी कम है, नेगेटिव मार्किंग तो नहीं ज्यादा हो रही, क्या गड़बड़ कर रहे हैं, ये सारी चीजें आपको यहाँ से पता लगने वाली हैं। तो इनको भी बेटा बिल्कुल इग्नोर नहीं करना, ये आपको आपके दिमाग को ट्रेन करती हैं।
और ये तो मैंने तुम्हें बता ही दिया कि प्रायोरिटाइज करना है चैप्टर्स को और कौन कौन से चैप्टर्स इंपॉर्टेंट है वो मैं आपके लिए जल्द ही आपको बताऊंगी। अभी के लिए एक काम करना जो बिल्कुल बच्चे इस टाइम नहीं समझ में आ रहा, बेटा एक काम करो, ऑर्गेनिक शुरू कर दो, जीओसी शुरू कर दो, जीओसी शुरू कर दो, जीओसी शुरू कर दो, ठीक है, जीओसी शुरू करो, एक दिन दो, एक दो दिन में जीओसी को अच्छे तरीके से रिवाइज कर लो। जो ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं बेटा, जीओसी को अच्छे तरीके से रिवाइज कर लो, ये काम आपको करना है। उसके बाद आपके पास मेरे जीओसी के लेक्चर्स भी पड़े हैं, मेरे पास जो आपके हेलो एल्केन्स एंड अल्कोहल दोनों चैप्टर्स के लाइव सेशन पड़े हैं, आप उसको जाके देख सकते हो, टू एक्स की स्पीड पे देख लेना, या अगर आपको अच्छे से आता है तो एनसीईआरटी उठा के उसको एक बार ही पढ़ लेना। ओके जी, ठीक है। बाकी आपको और भी बहुत सारी स्ट्रैटेजी वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें मैंने यहाँ पे बताया हुआ है कैसे आपको पढ़ाई करनी है, कैसे नोट्स बनाने हैं, जो डेफिनेटली बेटा आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं। मेरे खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस से ही मैं आपको ये सारी चीज़ें बता रही हूँ, आपकी बड़ी बहन जैसी हूँ तो कुछ सोच समझ के ही आपको बता रही हूँ, राइट। तो उन सभी चीज़ों को फॉलो करना, definitely they are going to help you in long run. आप, आप ऐसी हैबिट्स को अपना लोगे ना, आप JEE Mains के आप कोई भी पेपर क्लियर कर सकते हो, कोई भी पेपर क्लियर कर सकते हो। याद रखना टाइम कम है, बट हम इतनी मेहनत करेंगे, इतनी ज्यादा मेहनत करेंगे, इतने कंसिस्टेंट रहेंगे, इन तीन साढ़े तीन महीनों को इसे यूटिलाइज करना है। दिमाग में ये थॉट नहीं आने देना कि मैम हम अप्रैल का एग्जाम दे देंगे, हम तो जैन को ऐसे स्किप कर रहे हैं। ये थॉट आपके दिमाग में आना ही नहीं चाहिए। आपको इसी जैन के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मेहनत करके दे के आना है। ये आप मुझसे प्रॉमिस करते हो, प्रॉमिस करते हो तो कमेंट सेक्शन में लिखो यस मैम वी प्रॉमिस, हम जैन के एग्जाम में हंड्रेड परसेंट मेहनत करेंगे, सारी चीज जो आपने बोली है हर चीज को हम फॉलो करेंगे एंड मैम हम आपको पेपर क्लियर करके दिखाएंगे। Thank you so much, keep learning, keep smiling.